अगले कुछ महीनों में निगम के चुनाव होने वाले हैं। इसको लेकर निगम की सियासत की गर्मी देखी जा रही है। प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में इसको लेकर श्रेय की राजनीति का दौर भी शुरू हो गया है। देखिए इस खास रिपोर्ट में। नगर निगम परिषद में विपक्ष की भूमिका निभा रहे कांग्रेस नेता पक्ष में बैठी भाजपा परिषद पर अनदेखी करने और विकास कार्यों का श्रेय लेने का आरोप लगा रहे हैं। शहर में हो रहे विकास कार्यों के आयोजन में हिस्सेदार नहीं बनाने पर कांग्रेसी भी रोष जाहिर कर रहे हैं। बुधवार को भी कुछ ऐसा ही नजारा उस समय नजर आया जब मध्य प्रदेश राज्य विकास केंद्र के कार्यकर्ता अचानक सीपी शेखर नगर स्थित शहर के पहले स्मार्ट उद्यान का उद्घाटन करने पहुंच गए। दरअसल बीजेपी बड़े स्तर पर आयोजन कर हरसिद्धि उद्यान के उद्घाटन की योजना बना रही है, लेकिन इससे पहले ही कांग्रेस कार्यकर्ताओं द्वारा श्रेय लेने के लिए हरसिद्धि उद्यान का उद्घाटन आज ही कर दिया गया। इस मुद्दे पर मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस नेता देवेंद्र सिंह यादव ने बीजेपी पर आरोप लगाया कि बीते दिनों शहर की महापौर और एमआईसी सदस्यों ने कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय में लगभग चार करोड़ की लागत से बनाए गए मुख्य द्वार और स्नैक हाउस का उद्घाटन बिना कांग्रेस के नेताओं और मंत्रियों को जानकारी दिए ही कर दिया था। इसलिए इस बात से नाराज कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने बिना किसी पूर्व सूचना के आज हरसिद्धि उद्यान का उद्घाटन कर दिया।
महापौर मालिनी गौड़ जी, श्रीमती मालिनी गौड़ जी, विधायक भाजपा के आकाश विजयवर्गीय और पार्षद रत्नेश बागड़ी जी की आपसी लड़ाई के कारण जो है कई महीनों से तैयार यह पार्क का जो शेखर नगर पार्क का उद्घाटन नहीं हो पा रहा था। आम जनता हमारे पास आई थी, क्योंकि मैं भी यहाँ से चुनाव लड़ा हूँ। आम जनता की मांग थी कि जो है जनता के लिए इसको तत्काल खोला जाए। आज हमने भारतीय जनता पार्टी की आपसी लड़ाई को देखते हुए महापौर जी घर से बाहर नहीं निकल रही हैं और निगम कमिश्नर जो है विदेश यात्रा घूम रहे हैं और जनता की मांग पर जनता द्वारा जो है आज इसका उद्घाटन जो है हमने फीता काट कर और स्वर्गीय इंदिरा जी और राजीव जी की तस्वीर पर माल्यार्पण करके दीप प्रज्वलित करके इसका उद्घाटन हमने जनता के लिए किया है। साथ ही आदरणीय Kamalnath जी के नेतृत्व में जो 11 माह की सरकार है, 11 माह की सरकार के नेतृत्व में इस बगीचे का कायाकल्प जो है उसका अच्छा काम जो है तेज़ी से काम हुआ Kamalnath जी के नेतृत्व में। और साथ ही हम शासन प्रशासन से मांग करेंगे कि इस शेखर नगर पार्क का नाम स्वर्गीय इंदिरा गांधी, स्वर्गीय राजीव गांधी जी के नाम से इस पार्क का नाम रखा जाए।
वहीं भाजपा पार्षद रत्नेश बागड़ी ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर अपनी ही पार्टी के मंत्री की मंशा के विरुद्ध जाकर उद्घाटन करने का आरोप लगाया। उनका कहना है कि मंत्री JayvarshanSingh ने खुद उन्हें तारीख तय कर सूचित करने की बात कही थी, जो जल्द ही तय होने वाली थी। इसलिए कांग्रेस नेताओं के द्वारा किया गया यह उद्घाटन अनुचित है और इसे मान्य नहीं किया जाएगा।
ये, ये जो अपना उद्यान है, अटल बिहारी वाजपेयी उद्यान एवं साधना केंद्र के नाम से है और इसका उद्घाटन लगभग आठ महीने से लंबित है, क्योंकि मंत्री जी और महापौर जी की व्यस्तताओं के चलते इसको समय नहीं मिल पाया है। अभी पिछले कुछ दिनों पहले इसका उद्घाटन रखा गया था, लेकिन खजराने में रखा था, इसलिए हमने मंत्री जी और महापौर जी से निवेदन भी किया था कि इसको यहीं पर आकर करें। तो दोनों ही ने, माननीय मंत्री JayvarshanSingh जी और साथ में महापौर जी, दोनों ही ने मेरी बात को मानते हुए उसको उद्घाटन के लिए मुझे अगला समय लेने के लिए बोला था। और कुछ ही दिनों में जो अगली जब मंत्री जी का इंदौर दौरा होगा उस दिन इसका उद्घाटन होना है। आज की जो ये आ, कुछ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं द्वारा जो ये किया गया है, इसको मान्यता नहीं मिलना है, क्योंकि उन्होंने उन्हीं के मंत्री की बात को नहीं माना है।
वहीं महापौर मालिनी गौड़ भी इस कृत्य को लेकर भड़क उठी और कहा कि पुतले जलाने वाले नेताओं के कारनामों को उद्घाटन नहीं माना जाए, हम उद्यान का विधिवत उद्घाटन करेंगे। कांग्रेस नेता लगातार नियमों की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं।
हरसिद्धि का जो बगीचा है वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में बना है और उसका उद्घाटन होना है। और माननीय हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, उनके नाम का हम पूर्व में ऐलान भी कर चुके हैं और उन्हीं के नाम से ये बगीचा स्थापित होगा। और किसी भी प्रकार के असामाजिक तत्वों ने जिस प्रकार आज वहाँ जाकर जो नियमों का उल्लंघन किया है, जिस प्रकार से उन्होंने जाके जो भी किया है वहाँ पे उद्घाटन वगैरह, ऐसे उद्घाटन नहीं होते हैं। मेयर, कमिश्नर हो या हम वहाँ के जनप्रतिनिधि, उनका हक बनता है। देवेंद्र सिंह क्या है, पुतले जलाने वाला एक खिलाड़ी है वो। और जिस प्रकार से पूरा शहर में न्यूसेंस करते हैं वो, आ, मैं इसको मान्य नहीं करती हूँ, चूँकि विधिवत वो आ, उसका उद्घाटन होगा आगे।
कुल मिलाकर आगामी निगम चुनाव को देखते हुए शहर में दोनों दल जनता के सामने अपनी छवि चमकाने की होड़ में लगे हुए हैं। Bureau report, MP news, Indore.